नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर झारखंड में होने वाली jhtet परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो आपको हम बताते चले, झारखंड में जो झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा होने जा रही है, तो विज्ञापन निकलते के साथ ही आपको बाजार में बहुत सारे बाजारू किताब मिलेंगी और आप वहीं से लेकर के तैयारी करने लगते हैं, जिससे यहाँ पर बहुत कम प्रश्न आपको भिड़ते हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी आप यहाँ पर सफलता नहीं प्राप्त कर पाते हैं। तो यदि आप झारखंड में होने वाले शिक्षक पात्रता परीक्षा में पास करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर झारखंड में सरकारी स्कूलों में मिलने वाले जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक पर आधारित सारे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और अभी झारखंड में जितना भी जेएसएससी एग्जाम ले रही है या जैक एग्जाम ले रही है, वह पाठ्य पुस्तक पर आधारित होता है। तो पाठ्य पुस्तक पर आधारित सारे प्रश्नों का नोट्स, पीडीएफ और यहाँ से जुड़ करके यदि आप तैयारी करते हैं तो 101% झारखंड में झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा में आप पास कर सकते हैं और यहाँ से सारे नोट्स को लेकर के पढ़ लेंगे, क्योंकि जेसीईआरटी के टेक्स्ट बुक पर आधारित सारे प्रश्न सभी सब्जेक्ट का बना हुआ है और साथ में यहाँ पर जो है आपको उसका ट्रिकी भी नोट्स दिया जा रहा है। तो यदि आप झारखंड में झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा या झारखंड सहायक आचार्य परीक्षा किसी की भी तैयारी करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जुड़े हुए जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक के माध्यम से सारी तैयारी कर सकते हैं, सारे नोट्स ले सकते हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक पेपर की तैयारी एक हज़ार रुपये में और दोनों पेपर की तैयारी पंद्रह सौ रुपये में लाइफ टाइम के लिए करवाई जा रही है। तो क्लास शुरू हो गए हैं, आप सभी जुड़ करके अभी से ही तैयारी कर देंगे और यह एक बार की परीक्षा के लिए लाइफ टाइम आपकी फ़ी होगी, दोबारा आपसे फ़ी नहीं ली जाएगी। तो आपको जैसे ही वीडियो मिलता है, आप हमारा मोबाइल नंबर यहाँ पर देख रहे हैं, इस मोबाइल नंबर से संपर्क कर लेंगे और तैयारी के लिए जुड़ जाएंगे। तो चलिए चलते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। का पठार किसका भाग है? प्रायद्वीपीय पठार, गंगा का मैदान, हिमालय की तराई या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? छोटा नागपुर का देखिए जो पठार है वो आपका प्रायद्वीपीय पठार के नाम से जाना जाता है, ठीक है। छोटा नागपुर का पठार प्रायद्वीपीय पठार के किस भाग में स्थित है? ये छोटा नागपुर का पठार जो है वो किस भाग में स्थित है? तो देखिए झारखंड जो है आपका उत्तर पूर्व में स्थित है, इसलिए छोटा नागपुर का पठार कहा जाएगा झारखंड को, तो ये भी उत्तर पूर्व में ही स्थित मारिएगा, ठीक है। झारखंड भी उत्तर पूर्व में और छोटा नागपुर का पठार भी उत्तर पूर्व में है। छोटा नागपुर का पठार की चट्टान कैसी है? आपको बताना है छोटा नागपुर का जो पठार है उसकी चट्टान कैसी है? परतदार है, बेसाल्ट है, क्रिस्टलीय है एवं कायांतरित है। किस प्रकार का पठार है छोटा नागपुर के पठार का चट्टान? तो देखिए छोटा नागपुर का जो पठार का चट्टान है वो क्रिस्टलीय है एवं कायांतरित चट्टान है। छोटा नागपुर पठार की रचना किस चट्टान से हुई है? आपको बताना है छोटा नागपुर का जो पठार उसकी रचना किस चट्टान से हुई है? परतदार चट्टान से, लावा चट्टान से, आग्नेय चट्टान से या परिवर्तित चट्टान से? किस प्रकार के चट्टान से हुआ है छोटा नागपुर के पठार का निर्माण?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लावा चट्टान, ठीक है। ये किस प्रकार का चट्टान है? लावा चट्टान है। छोटा नागपुर का पठार राज्य के कुल भूभाग का कितना प्रतिशत क्षेत्र घिरा हुआ है? छोटा नागपुर का जो पठार है वो राज्य का जितना भूभाग है उसका कितना प्रतिशत क्षेत्र से घिरा हुआ है? पचास प्रतिशत, अड़तालीस दशमलव दो प्रतिशत, सैंतालीस दशमलव आठ प्रतिशत या इसमें से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सैंतालीस दशमलव आठ प्रतिशत भूभाग से घिरा हुआ है। छोटा नागपुर के वर्तमान धरातल का किस चट्टान से निर्माण हुआ है? छोटा नागपुर के वर्तमान धरातल का किस चट्टान से निर्माण हुआ है? बेसाल्ट चट्टान, क्वार्ट्ज चट्टान, शिस्ट चट्टान या ग्रेनाइट चट्टान, ठीक है। तो छोटा नागपुर का जो वर्तमान धरातल है वो किस चट्टान से निर्मित है आपको बताना है, ठीक है। तो वो जो चट्टान है आपका वो यहाँ पर आपका जो निर्मित है वो ग्रेनाइट एवं नीस चट्टान से निर्मित है, ग्रेनाइट एवं नीस चट्टान से निर्मित है। छोटा नागपुर पठार है, क्या है? छोटा नागपुर का पठार है एक अग्रहरी है, एक गर्त है, एक पदस्थली है, एक संप्राय भूमि है, एक संप्राय भूमि है। क्या है छोटा नागपुर का पठार? छोटा नागपुर का जो पठार है वो एक यहाँ पर संप्राय भूमि है, एक संप्राय भूमि है। खनिजों का गोदाम घर के नाम से कौन जाना जाता है? खनिजों का गोदाम घर के नाम से कौन जाना जाता है? मालवा का पठार, छोटा नागपुर का पठार, बिंद का पठार या इनमें से कोई नहीं। तो खनिजों का गोदाम घर किसको कहा जाता है? तो वो छोटा नागपुर का पठार कहा जाता है। और ये प्रश्न दो बार अभी तक पूछे गए हैं। झारखंड का सबसे ऊंचा भूभाग पारसनाथ की पहाड़ी को छोड़कर, पारसनाथ की पहाड़ी को छोड़कर कौन सा है झारखंड का सबसे ऊंचा पठार, जिसमें पारसनाथ की पहाड़ी आपको छोड़ देना है? पाट का चठार, मध्यवर्ती की पहाड़ियाँ, बाह्य पठार या राजमहल की पहाड़ी, यानी पारसनाथ की पहाड़ी को छोड़कर कौन है आपको ये बताना है, ठीक है। तो वो है आपका देखिए पाट क्षेत्र, पाट का पठार, ठीक है। छोटा नागपुर का पठार के बाद पाट का पठार है। पाट के पठार के औसत ऊंचाई है 700 से 900 मीटर, 900 से 1100 मीटर, 1100 से 1300 मीटर, 1300 से 1500 मीटर। कौन है पाट क्षेत्र की औसत ऊंचाई, ठीक है। तो देखिए पाट क्षेत्र की जो औसत ऊंचाई है वो आपका 900 से 1100 मीटर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसकी तुलना दक्षिण पठार की मेसा आकृति से की जाती है? दक्षिण पठार की मेसा आकृति से किसकी तुलना की जाती है? पाट क्षेत्र, हजारीबाग का पठार, कोडरमा का पठार या गिरिडीह का पठार, किसको किया जाता है, ठीक है। देखिए इसमें जो है आपको तुलना जो किया जाता है वो पाट क्षेत्र से किया जाता है, पाट के पठार से किया जाता है। पाट क्षेत्र का विस्तार किस जिला में है? पाट क्षेत्र का विस्तार किस जिला में है? लातेहार, लोहरदगा, गुमला या उपयुक्त सभी। पाट क्षेत्र का विस्तार किस जिला में है, ठीक है। देखिए पाट क्षेत्र का जो विस्तार है वो आपका यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है वो पाट क्षेत्र का विस्तार के लिए हम कहेंगे कि ये जो विस्तार जो जिला को दिया गया है वो जिला लातेहार नहीं है, लोहरदगा नहीं है, गुमला नहीं है, उपयुक्त सभी कौन सा नहीं है, यही पूछा गया था। तो इसका राइट आंसर जो आपका हो जाएगा उपयुक्त सभी हो जाएगा, ठीक है, उपयुक्त सभी हो जाएगा, यानी लातेहार में भी है, गुमला में भी है और लोहरदगा में भी है। रांची पठार की औसत ऊंचाई कितनी है? 750 मीटर, 700 मीटर, 600 मीटर या 550 मीटर, ठीक है। देखिए ये जो रांची पठार की ऊंचाई है वो आपका माना जाता है यहाँ पर 600 मीटर। कितना माना जाता है? 600 मीटर। रांची पठार का निर्माण हुआ है, रांची पठार का निर्माण हुआ है बेसाल्ट चट्टानों से, नीस एवं ग्रेनाइट चट्टान से, शिस्ट चट्टान से या क्वार्ट्ज चट्टान से। रांची पठार का निर्माण किससे हुआ है? इसका राइट आंसर देखिए हो जाएगा रांची पठार का जो निर्माण हुआ है वो नीस एवं ग्रेनाइट चट्टान से हुआ है। सबसे नूतन भौतिक संरचना है झारखंड की सबसे नूतन भौतिक संरचना है राजमहल ट्रैप, पाट क्षेत्र, दामोदर घाटी या सोन घाटी, कौन सा है आपका झारखंड का सबसे नूतन भौतिक संरचना, ठीक है। तो देखिए इसके लिए यहाँ पर कहा जाता है नूतन भौतिक संरचना के लिए जो है आपको राजमहल ट्रैप को कहा जाता है। राजमहल ट्रैप को झारखंड का सबसे नूतन भौतिक संरचना कहा जाता है। राजमहल ट्रैप झारखंड के किस भाग में स्थित है? उत्तर पश्चिमी भाग, उत्तरी भाग, दक्षिणी पूर्वी भाग या उत्तर पूर्वी भाग, ठीक है। तो राजमहल ट्रैप झारखंड के किस भाग में स्थित है ये आपको बताना है, ठीक है। तो राजमहल ट्रैप ये प्रश्न भी आपको जेएसएससी में पूछ दिया गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो राजमहल ट्रैप जो है झारखंड के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। राजमहल ट्रैप झारखंड के किस भाग में स्थित है? उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। राजमहल ट्रैप का सृजन कब हुआ? राजमहल ट्रैप का सृजन कब हुआ? जुरासिक काल में, मध्य युग में, प्लियोसीन युग में या इयोसीन युग में, किस युग में हुआ राजमहल ट्रैप का सृजन, ठीक है। देखिए राजमहल ट्रैप का जो सृजन हुआ है वो आपका यहाँ पर हुआ है जुरासिक काल में। किस में हुआ है? जुरासिक काल में। राजमहल ट्रैप से देखिए एक प्रश्न पूछ दिया जाता है, इसलिए राजमहल ट्रैप को आप लोग इंपॉर्टेंट देख लीजिएगा, इसका अलग से भी नोट्स हम बना के आपको देंगे राजमहल ट्रैप का, ठीक है। राजमहल ट्रैप की औसत ऊंचाई कितनी है? राजमहल ट्रैप की जो है औसत ऊंचाई कितनी है? 300 से 400, 200 से 300, 150 से 300 या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए जो राजमहल ट्रैप है उसकी जो औसत ऊंचाई है 150 से 300 मीटर तक है। राजमहल ट्रैप कैसी चट्टानों से निर्मित है? राजमहल ट्रैप कैसी चट्टानों से निर्मित है? आर्कियन चट्टान, धारवाड़ चट्टान, कुड़प्पा चट्टान या बेसाल्ट चट्टान, किस प्रकार की चट्टानों से निर्मित है? तो देखिए ये जो राजमहल ट्रैप जो आपका है वो आपका जो चट्टानों से निर्मित है वो है आपका यहाँ पर राजमहल ट्रैप के बारे में कहा जाता है कि वो बेसाल्ट चट्टान है, ठीक है। किस प्रकार की चट्टान है? बेसाल्ट चट्टानों से निर्मित है। देखिए यहाँ पर चट्टान का हम आपको याद करने का इसके सारे इंपॉर्टेंट का एक TRICK भी देंगे, ठीक है। डीएवी गोकुल, डीएवी गोकुल एक TRICK आपको मिलेगा जो चट्टान के नाम से। यदि इसके पहले आप यहाँ पर झारखंड की चौहद्दी का TRICK नहीं देखें तो देख लीजिएगा, यहाँ से एक प्रश्न निकल के आपको आ जाएगा। फिर झारखंड के अभ्यारण्य का एक TRICK भी हम आपको दे दिए हैं और झारखंड की जनजाति का भी दे दिए हैं। तो इस तरह से TRICK भी आपको दे रहे हैं, आप प्रैक्टिस सेट भी करवा रहे हैं, साथ में नोट्स भी दे रहे हैं सारे सब्जेक्ट का, तो इसको जरूर देख लीजिएगा। और देखिए आपको जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक में जितना झारखंड को कवर किया गया है वो भी हम आपको अलग से देंगे, ठीक है। तो सारे चीज़ों को हम समावेश करेंगे, सिर्फ और सिर्फ आपको आवश्यकता है आप जुड़ करके यहाँ पर तैयारी करेंगे, ठीक है। झारखंड का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? पारसनाथ, सर्वोच्च पहाड़ी, राजमहल के पहाड़ी या इनमें से कोई नहीं? ये भी प्रश्न आपको अभी तक के एग्जाम में हमने देखा है कि पाँच से छः बार जरूर आ गए हैं। तो झारखंड का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा झारखंड का सर्वोच्च शिखर पारसनाथ की पहाड़ी को जाना जाता है। झारखंड के सर्वोच्च शिखर पारसनाथ के समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? देखिए ये प्रश्न छह बार पूछ दिया गया है, ऊंचाई कितनी है, और इसको याद करना देखिए दिमाग में बिठाना चाहिए तो बहुत अच्छा से बढ़ जाएगा। कैसे? तो देखिए एक साल होता है, एक साल एक, एक लिखिएगा एक वर्ष, और एक वर्ष में कितना दिन होता है तो हम लोग मानते हैं तीन सौ पैंसठ। अभी कितना हो गया पूरे को पकड़िएगा तो तेरह सौ पैंसठ, तो यही तेरह सौ पैंसठ मीटर इसका ऊंचाई है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया है बारह सौ छियासठ, चौदह सौ अड़सठ, तेरह सौ पैंसठ, बारह सौ पैंसठ। तो तेरह सौ पैंसठ याद रखिएगा। कैसे हुआ? एक वर्ष और एक वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन, तो तेरह सौ पैंसठ बन जाता है, ठीक है। पारसनाथ की पहाड़ी किस पठार का हिस्सा है? पारसनाथ की पहाड़ी किस पठार का हिस्सा है? ये एक बार आपका पूछा गया है, पारसनाथ की पहाड़ी किस पठार का हिस्सा है? तो पारसनाथ की पठारी जो है वो गिरिडीह के पठार का हिस्सा है, न कि कोडरमा और न कि रांची, गिरिडीह के पठार का हिस्सा है। पारसनाथ पहाड़ी किस जिला में स्थित है? ये भी प्रश्न एक बार आया हुआ है, रांची, हजारीबाग, कोडरमा या गिरिडीह, ठीक है। तो पारसनाथ पहाड़ी जो है वो आपका किस जिला का हिस्सा है? तो गिरिडीह जिला का हिस्सा है। इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर डी हो जाएगा। झारखंड का द्वितीय सर्वोच्च शिखर कौन सा? आपको बताना, झारखंड का द्वितीय सर्वोच्च शिखर कौन सा है? सर्वोच्च पहाड़ी, राजमहल पहाड़ी, पोरहाट पहाड़ी या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए झारखंड के जो द्वितीय सर्वोच्च शिखर है वो आपको सर्वोच्च पहाड़ी को बोला जाता है। किसको पढ़ा जाता है? सर्वोच्च पहाड़ी को झारखंड का द्वितीय शिखर जाना जाता है।